शिवांश कह रहे हैं, sir I am over confident on C. एक इंटरव्यू की बात याद आ गई, बताओ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल घनश्याम, मैंने बताया था आपको कॉन्सेप्ट, क्यूब का कॉन्सेप्ट आप देखोगे ना तो मैंने बताया था अगर हम एक्स कट देते हैं हर एज में, क्योंकि ये फोर का क्यूब है 64, मतलब एक्स की वैल्यू क्या होगी थ्री, तो इसीलिए हमने थ्री कट्स दिए। क्लियर है? हाँ सर बताइए, कहानियाँ सुनना बहुत अच्छा लगता है। ओवर कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट, देखिए Confidence होना बहुत इंपॉर्टेंट है, ओवर कॉन्फिडेंट तो नहीं होना चाहिए। हाँ Confidence का बात अगर मैं करूँ तो आपके गेट एग्जाम में Confidence बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपके गेट एग्जाम में Confidence इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे निगेटिव मार्किंग है। जब आपको लगे दुनिया चाहे जो भी बोले, आसपास पड़ोस वाले चाहे जो भी ऑप्शन बोले, मैं जो सोच रहा हूँ, मैं जो सोच रहा हूँ यही करेक्ट आंसर है। जब इतना Confidence आपके पास है तभी आप करेक्ट आंसर चुनिए। हो सकता है, नहीं हो सकता है, ये वाला नहीं। हाँ अगर एमएसक्यू है तो आप ट्रायल कर सकते हैं, मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन अगर है तो आप ट्रायल कर सकते हैं क्योंकि उसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो वहाँ पे तुक्का लगा सकते हैं। लेकिन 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 एमसीक्यू में कभी तुक्का मत लगाइएगा। Are you getting me? Confident, तो ये Confidence बिल्डअप करना होता है। ये कैसे बिल्डअप होता है सर? किसी भी कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से समझने पे। और ये Confidence आपकी लाइफ में आपको बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंटरव्यू में भी ये काम आता है। इंटरव्यू में काम आता है कैसे, मैं बताता हूं। देखिए जो इंटरव्यू इंटरव्यूअर आपके इंटरव्यू ले रहा है वो उसकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, कोई आइडिया? एक कंपनी का एचआर जो है, जो इंटरव्यू ले रहा है, उसकी क्वालिफिकेशन क्या है? एनी आइडिया? क्या पढ़ के वो एचआर बनाए, क्या पढ़ाई की होगी उसने? बेसिक बेसिक क्वालिफिकेशन क्या होगी? Basic qualification MBA, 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 BBA नहीं, एमबीए, पीएचडी भी जरूरत नहीं है, MBA, MBA, master in business administration. यहां पे आप फिनेंस में कर सकते हो, मार्केटिंग में कर सकते हो, एचआर में कर सकते हो। तो मान लीजिए एमबीए एचआर है, वो एमबीए करके वो एचआर की स्ट्रीम में एमबीए किया और एक कंपनी का इंटरव्यूअर है, एचआर है। एमबीए की पढ़ाई के लिए बेसिक क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, कोई आइडिया? एमबीए की पढ़ाई के लिए क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए? बीबीए, चंदन कह रहे हैं बीबीए, नहीं नहीं, बेसिक क्वालिफिकेशन एनी डिग्री, कोई भी डिग्री, कोई भी डिग्री के बाद आप एमबीए कर सकते हो, कोई भी डिग्री के बाद, चाहे आप बीए हो, बैचलर ऑफ आर्ट्स हो, चाहे आप बीकॉम हो, बैचलर ऑफ कॉमर्स हो, चाहे आप बीएससी किए हो, बैचलर ऑफ साइंस, चाहे आप बीटेक किए हो, चाहे आप बीई किए हो, कोई भी, चाहे आप बीबीए किए हो, कोई भी डिग्री है तो आप एमबीए कर सकते हो। अब एक बात बताइए कि एक इंटरव्यूअर, वो एचआर जिसने आर्ट्स से अपना ग्रेजुएशन किया, फिर वो एमबीए करके एक कंपनी का एचआर बना, और वो बंदा, वो इंटरव्यूअर आपकी टेक्निकल राउंड ले रहा है, कैसे?
उसे तो कोई टेक्निकल आइडिया नहीं, उसने तो कभी बीटेक पढ़ा नहीं है। तो वो बीटेक वाले की इंटरव्यू ले कैसे रहा है? Do know कैसे लेता है? क्वेश्चन पेपर पे लिखा हुआ, आंसर उसके बगल में लिखा हुआ। क्वेश्चन नंबर वन प्लेस किया आपके पास, आंसर आप बोल रहे हो, अपने पेपर में देखा, मैच किया, सही आंसर। क्वेश्चन नंबर टू, आप, आपने आंसर किया, अपने वो पेपर में देखा, आंसर मैच कर रहा है, सही बोल रहे हो। क्वेश्चन नंबर थ्री पूछा, आपने आंसर दिया, उसके आंसर से मैच नहीं हो रहा है, लेकिन आप बहुत कॉन्फिडेंटली अगर आंसर बोल रहे हो तो वो समझता है कि आप सही बोल रहे हो। वो आपके Confidence पे भी कैलकुलेट करता है। अगर आप डाउटफुल हो तो ऑब्वियस है वो समझेगा कि आप गलत बोल रहे हो। अगर आप Confidence से बोल रहे हो सर दो और दो सात, सात, वो एचआर भी परेशान, सात कैसे आ गया, मुझे अभी तक नहीं आया सात, इसे कैसे आ गया। मतलब Confidence होना चाहिए। वो Confidence से अगर आप बोलोगे ना तो दिन को भी आप रात कर सकते हो, रात को भी दिन कर सकते हो। वो Confidence तभी बिल्डअप होता है जब आपको कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर हो। एक कंपनी की मैं बात बता रहा हूं, मैं कंपनी का नाम नहीं लेना चाहूंगा क्योंकि फिर कॉपीराइट इश्यू होगी, कुछ को ये वो दिक्कतें होगी। एक कंपनी में इंटरव्यू चल रही थी, ओके, एक लेडी एचआर एक गर्ल की इंटरव्यू ले रही है। नॉर्मल जो इंटरव्यू में पूछे जाते हैं सवाल कॉर्पोरेट राउंड में, आपको पता है कॉर्पोरेट सेक्टर में सवाल क्या पूछे जाते हैं, अगले पांच साल में आप अपने आप को कहां देखना चाहते हो in another five years, okay. यानी तो ये भी पूछ लेते हैं कि आ, आ, आप में क्या क्या एबिलिटी है, कौन कौन सी एबिलिटी आपके पास ऐसी है स्ट्रेंथ जो हमारी कंपनी को ऑर्गेनाइजेशन को हेल्प करेगी। ऐसे ही इंटरव्यू के सवाल चल रहे थे और इस दौरान वो लेडी एचआर जो है वो पेपर को जो है वो जो रेज्यूमे लिखी थी ना वो लड़की, उसकी वो सीवी रेज्यूमे को देख भी रही थी और रेज्यूमे को देखते देख क्वेश्चन भी पूछ रही, रेज्यूमे भी देख रही, क्योंकि मैक्सिमम ऐसा होता है इंटरव्यू में रेज्यूमे से भी क्वेश्चन पूछते हैं। ओके, आपने डिग्री किया है, आपने डिग्री में ये वाला जो प्रोजेक्ट किया था, इस मेजर प्रोजेक्ट में आपका क्या रोल रहा, ऐसे ही पूछ लेते हैं। वो रेज्यूमे में पढ़ते पढ़ते पूछ लेते हैं क्योंकि वहां टॉपिक लिखा रहता है आपने। अब वो रेज्यूमे को पढ़ते पढ़ते उसने देखा कि हॉबी में उस लड़की, उस गर्ल कैंडिडेट ने हॉबी में लिख रखा है गार्डनिंग। अब जैसे ही वो एचआर देखती है कि वहां पे हॉबी गार्डनिंग रखा है, लिख रखा है, वो एचआर बहुत खुश होती है और वो उस लड़की को पूछती है कि is it that your hobby is gardening? लड़की बोलती है yes ma'am, my hobby is gardening, why? तो ये एचआर बोलती my hobby is also gardening. देखिए ये वुमेन और गर्ल्स कितने क्लोज हो जाते हैं इमीडिएटली। वो एचआर तुरंत बोलती my hobby is also gardening and I have one personal question to ask you, it is not the part of the interview. मेरा एक पर्सनल क्वेश्चन है, क्या मैं पूछ सकती हूँ? लड़की ने कहा obviously ma'am you can ask, आपकी भी हॉबी गार्डनिंग है, पूछिए। तो वो एचआर बोलती है कि my actually my hobby is also gardening as I said you and I have a terrace garden, मैंने छत पे बगीचे लगा रखे हैं, in that I have few cactus plant also, उसमें कुछ मैंने कैक्टस के प्लांट भी लगा रखे हैं। बट फ्रॉम पास्ट फिफ्टीन डेज, पिछले पंद्रह दिनों से some white colour thing is coming on my cactus plant and slowly my cactus plant is changing from green colour to brown colour and dying.
Do you know why it is happening? कुछ व्हाइट कलर चीज आ जा रहा है उस कैक्टस प्लांट के ऊपर और स्लोली ये कैक्टस प्लांट हरे से सीधा ब्राउन होके मरता चला जा रहा है। कोई क्या आपको पता है ये वजह क्या होगी? लड़की ने कहा yes ma'am, I know that this white colour thing which you are talking about is actually the fungus. That fungus is making your cactus plant to die. उस फंगस की वजह से आपका कैक्टस प्लांट मर रहा है। Don't worry ma'am, no need to take any pesticide, कोई भी पेस्टिसाइड केमिकल की जरूरत नहीं है। I will give you a best home remedy. ये सारे फंगस चले जाएँगे, मैं बेस्ट होम रेमेडी घरेलू इलाज बताती हूँ। अब वो होम रेमेडी घरेलू इलाज क्या बताती है? Take a glass of water, 350 ml of water, put out, take out one complete lemon juice in that, पूरा एक नींबू का रस उसमें निकाल दीजिए। और एक मार्केट में फ्लोर क्लीनर अवेलेबल होता है मिस्टर मसल, मिस्टर मसल के 2-3 ड्रॉप डालिए। ये सॉल्यूशन में 350 ml water, एक नींबू का रस और 2-3 ड्रॉप मिस्टर मसल का, इस मिक्सचर को अच्छी तरह से मिलाइए, फिल्टर कीजिए और आप अपने कैक्टस प्लांट पे स्प्रे कीजिए इसको मॉर्निंग इवनिंग ट्वाइस डेली। लेकिन ध्यान रहे, जब आप इसको कैक्टस प्लांट पे स्प्रे कर रहे हो सनरेज नहीं होना चाहिए। मॉर्निंग का मतलब early in the morning, evening का मतलब लेट इन द इवनिंग, मतलब सूर्य की रोशनी नहीं पड़नी चाहिए जब ये सॉल्यूशन आप स्प्रे कर रहे हैं। मैं गारंटी देता हूं 2-3 दिन के अंदर अंदर सारे फंगस चले जाएँगे, आपका कैक्टस प्लांट ग्रीन और हेल्दी हो जाएगा। My dear friend, मैं आपको बता दूँ कि उस लड़की का सिलेक्शन हो गया और सप्ताह भर के अंदर अंदर सारे कैक्टस प्लांट मर गए। तो ये होती है Confidence. मतलब जब आप बोल रहे हो तो अगला जो है वो एकदम कॉन्फिडेंटली सुन रहा है, हाँ ऐसा ही होगा, ऐसा ही होगा। 7 दिन के अंदर अंदर सारे कैक्टस प्लांट मर गए और इसका सिलेक्शन हो गया। तो ये होती Confidence. मतलब जब आप बोल रहे हो ना तो आपको सामने वाले को लगे कि नहीं बिल्कुल सही चल रहा है। अरे गेटिंग में ये होती Confidence. तो ये वाली कहानी मुझे आपके ओवर Confidence वर्ड से आ गई। <laughs> ऐसा आशुतोष करे सर मैं तो सॉल्यूशन बना के रेडी था। <laughs> अच्छा वो आशुतोष आपने स्प्रे नहीं किया। <laughs> ओके ओके ओके, चलिए चलिए, तो अब आते हैं वापस से क्वेश्चन पे।